मुझे अक्सर आश्चर्य होता है कि भारतीय माता पिता अपने बच्चों के लिए इतने महत्वाकांक्षी क्यों होते हैं और ऐसा क्या है जो हम हमेशा अपने बच्चों के माध्यम से हासिल करने की कोशिश करते हैं। क्या ये हमारी अपनी अप्राप्य महत्वाकांक्षाएँ हैं या हमारे देश में प्रचलित प्रतिस्पर्धी माहौल में अपने बच्चों को सफल और समृद्ध होते देखने की सच्ची इच्छा है? कौन सी चीज़ हमें पहले यह निर्धारित करने के लिए प्रेरित करती है कि कुछ नौकरियाँ अच्छी हैं और कौन सी चीज़ हमें माता पिता के रूप में यह निर्णय लेने के लिए सशक्त बनाती है कि हम क्या सोचते हैं कि हमारे बच्चों के लिए क्या अच्छा है? माता पिता की बड़ी भूमिका है। विकासशील विश्व के अधिकांश माता पिता अपने बच्चों को जीत का महत्व सिखाते हैं। वे चाहते हैं कि हम कक्षा में प्रथम आए, झुंड में सबसे आगे रहना, आगे लाने के लिए, ये सब बिना ये सोचे कि इसका उनके बच्चों की सोच पर क्या प्रभाव पड़ेगा। मेरे माता पिता ने मुझे ये बताया और मैंने अपने बेटों को भी यही बताया। जैसे ही मैं पीछे मुड़कर देखता हूँ, मुझे पता चलता है कि यह एक गलती थी। हमारे माता पिता और बड़ों द्वारा बार बार किया गया ये सुदृढ़ीकरण समाज में हमारे व्यवहार पैटर्न में प्रकट होता है। मनुष्य की सबसे पुरानी और सबसे मजबूत भावना डर है, और सबसे पुराना और सबसे मजबूत प्रकार का डर अज्ञात का डर है। क्या हमने कभी सोचा है कि जब खुद को समान परिस्थितियों में देखने की बात आती है तो हम सभी के मूल्यों का एक समान समूह क्यों दिखाई देता है? क्या ये व्यवहार हमारी असफलता के डर के कारण हो रहा है? हमें सफलता पसंद है। कोई भी असफल नहीं होना चाहता। अगर हम कोई मूर्खतापूर्ण गलती भी करते हैं तो भी हम शर्मिंदा होते हैं। हम अपने धर्मग्रंथों की सफलता की कहानियों से जुड़ सकते हैं। रामायण में बुराई पर अच्छाई की विजय की कहानियाँ हैं। महाभारत की कहानियाँ, जहाँ भगवान कृष्ण अर्जुन से युद्ध लड़ने और जीतने के लिए कहते हैं क्योंकि यही उनका कर्तव्य है। बाइबल से डेविड और गोलियत की कहानियाँ, मूसा द्वारा लाल सागर को विभाजित करना और सेंट जॉन द्वारा ड्रैगन को मारने की कथा। हमें असफलताओं या आपदाओं की कहानियाँ कभी याद नहीं रहती। वहाँ बहुत सारे हैं। हम इन ग्रंथों के खलनायकों को याद नहीं रखते। वहाँ कई हैं। हम खुद से और दूसरों से सफलता की उम्मीद करते हैं। हम सफलता का जश्न मनाते हैं। हम सफलता के लिए प्रयास करते हैं। हम सफलता के लिए एक दूसरे को प्रोत्साहित करते हैं। हम सफलता को बहुत महत्व देते हैं। हमारी संपूर्ण मानसिकता सफलता की ओर केंद्रित है जो कि लक्ष्य है। हम लगातार सफलता के बारे में विचारों से भरे रहते हैं। हमारी फिल्में सफलता का महिमामंडन करती हैं और आमतौर पर उनका अंत परियों की कहानी जैसा सुखद होता है। हमारी बुकशेल्फें सफल कैसे बने, सफलता की कुंजी, सफल लोगों के रहस्य इत्यादि पत्रिकाओं पत्रिकाओं और लेखों से भरी हुई हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि सफलता का पीछा करना गलत है। सफलता अच्छी है। हालाँकि, केवल सफलता पर ध्यान केंद्रित करना अधूरा है अगर हम असफलता और उसका सामना करने के बारे में बात नहीं करते हैं।
असफलता के बारे में कोई बात नहीं करना चाहता। हमें असफलता पसंद नहीं है। हम इससे इतनी नफरत करते हैं कि हम असफल होने वालों का भी तिरस्कार करते हैं। इससे भी बुरी बात यह है कि जब हम असफल होते हैं तो हम खुद को नापसंद करने लगते हैं। असफलता जीवन का एक हिस्सा है और हर किसी ने असफलता का सामना किया है। प्रत्येक व्यक्ति का असफलता से निपटने का तरीका अलग अलग होता है। असफलता हमेशा अप्रत्याशित, अपरिहार्य, असुविधाजनक और सार्वभौमिक होती है और रहेगी। हमें ये समझने की जरूरत है कि इसका सामना कैसे करना है। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि हमें ये समझना चाहिए कि हम विफलता को परिवर्तन की शक्ति के रूप में कैसे उपयोग कर सकते हैं। असफलता से इतना मत डरो कि नई चीजें आजमाने से ही इनकार कर दो। मैंने अक्सर कहा है कि हमें तीन पछतावे के साथ अपने जीवन की यात्रा के अंत तक नहीं पहुंचना चाहिए। वन, मैं ये कर सकता था, लेकिन मैंने नहीं किया। टू, हो सकता है कि मैंने ऐसा किया हो, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। थ्री, मुझे ये करना चाहिए था, लेकिन मैंने नहीं किया। हमें याद रखना चाहिए कि दुख हर किसी के जीवन का हिस्सा है, लेकिन हमारे पास इससे भी बड़ा आशीर्वाद ये है कि हमारे पास अपने दुखों को भूलकर आगे बढ़ने की ताकत और क्षमता है। यही बात असफलता पर भी लागू होती है। असफलता हम में से प्रत्येक के लिए एक शिक्षक होनी चाहिए और हमें इस शिक्षक का आभारी होना चाहिए। जैसा कि किसी ने टिप्पणी की, असफलता एक अल्पविराम है, पूर्ण विराम नहीं। ये भी गुजर जाएगा। साथ ही हमें ये भी याद रखना चाहिए कि बार बार असफलता स्वीकार्य नहीं है। असफलता कोई रुमानी धारणा नहीं हो सकती। गलती करना इंसान की आदत है, लेकिन अगर रबर पेंसिल से पहले खराब हो जाए तो आप अति कर रहे हैं।